लोक्तंत्र के महापर्व चुनाओं में हिस्सा लेने वाली देश की जनता को सर जुका के नमन करना चाहता हूँ उनको बढ़ाई देना चाहता हूँ कि आपने दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र के महापर्व में हिस्सा लिया आज चुनाओं के परिणाम आ रहे हैं और लगबग तस्वीर साफ होती भी दिख रही है ये चुनाओं कई प्रकार का संदेश दे रहे हैं एक सबसे बड़ा संदेश इस चुनाओं में दिया जा रहा है जनता के द्वारा कि दस साल के भारती जनता पाटी के सासन से लोग दुखी है, परेशान है और वो इस सरकार को हटाना चाहते हैं महगाई से दुखी है, बेरोजगारी से दुखी है, तानाशाही से दुखी है जिस तरह से इस चुनाओं में धनबल का इस्तेमाल किया गया सीबियाई के तंतर का इस्तेमाल किया गया, इंकम टैक्स के तंतर का इस्तेमाल किया गया, पुलिस के तंतर का इस्तेमाल किया गया, सारे विपक्ष को पकड़ पकड़ के जेल में डाला गया हमारी पार्टी के मुख्या अर्विंद केजरिवाल सहित हमारे सिच्छा मंत्री हमारे स्वास्त मंत्री मनिसी सौधिया और सतेन जैन को जेल में डाला गया पूरे चुनाओं को प्रभावित करने की एक गहरी साजिस रची गई उसके बावजूद भारत के लोगतंत्र की एक खुबसूरती है कि देश की महान जनता ने कहा बी जेपी वापस जाओ ये नारा है इस देश की जनता का उन्होंने बाबा साहब के संविधान को बचाने के लिए वोट दिया भारत में आरक्षण की विवस्था जो दलितों के वन्चितों के सोसितों के पिछणों के आदिवासियों के लिए है उसको बचाने के लिए वोट किया और अभी तक के जो नतीजे सामने आ रहे हैं भारती जनता पार्टी को बहुमत होता हुआ नहीं दिख रहा है और पिछले बार की तुल्ना में लगबख साथ सीटे बीजेपी की कम हो रहे हैं अब जरासीवी नयतिक्ता है भारत के प्रधान मंतरी में जरासीवी नयतिक्ता अगर देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी में है तो उनको इस्तीफा दे देना चाहिए क्योंकि उन्होंने तो 400 पार का नारा दिया था चार सो पार लेकिन देश की जनता समझ गई कि ये चार सो पार चाहिए संविधान को बदलने के लिए ये चार सो पार चाहिए आरच्छन को खतम करने के लिए ये चार सो पार चाहिए अपने पूंजी पती मित्रों को फाइदा पहुँचाने के लिए और इसलिए देश की जनता ने ये परिणाम दिया है भारती जनता पार्टी के लिए ये बहुत बड़ा सबक है लेकिन शायद वो सबक नहीं लेंगे क्योंकि उन्हें तो जगडा करना है ये चुनाओं का परिणाम भारत के अंदर नफरत की राजनीती के भी खिलाफ है तानाशाही की राजनीती के भी खिलाफ है ये चुनाओं का परिणाम इस बात का भी संकेत है कि नफरत की बुनियाद पे हिंदुस्तान नहीं बनेगा मुहबत की बुनियाद पे हिंदुस्तान बनेगा तो इसलिए मैं इस देश की महाम जनता को बढ़ाई देना चाहता हूँ कि लोकतंत्र के इस महापर्द में आपने हिस्सा लिया और एक्जिट पोल के परिनाम को पूरी तरीके से आपने धस्त किया और ये बताया और ये बताया कि हम लोकतंत्र के अंदर अपने मुद्दों के आधार पर वोट देंगे पार्टियों का चैन करेंगे किसी को भी इस एहमकार में नहीं रहना चाहिए कि वो बिलकुल हमेशा के लिए इस देश पे ताना साही की अपनी हुकूमत चलाएंगे और वैसे भी प्रधान मंत्री जी ने जब से कहा कि उनका जन्म बाइलोजिकल नहीं है वो अवतार हैं भगवान से भी बढ़कर अपने आपको मानने लगे उनकी पाटी गाना गा रही थी कि जो राम को लाएं हैं हम उनको लाएंगे इतना हैंकार हो गया कि भगवान श्री राम को लाने का दावा करने लगे इतना हमकार हो गया कि भगवान जगनात जी उनके भक्त हैं ऐसा दावा करने लगे तो आज बजरंग बली का दिन है मंगलवार का दिन है और उनको एक संदेश एक संकेत भगवान ने प्रभुसरी राम ने बजरंग बली जी ने इस देश की जनता ने दिया है उससे कितना स मैदान में आई कि आप इस देश में ताना साई की हुकूमत नहीं चला सकते। मैं निविदन करूँगा हमारे प्रदेश संद्यप्ष और कैबिनेट मंत्री गोपाल रायजी से क्यों अपनी बाद रहे हैं। जिस समय चुनाव का साथवा चरण समख्थ हुआ और एक जिट पोल आये साथ चरणों के चुनाव में देश की जनता लगातार ये संदेश दे रही थी कि वो भारती जनता पार्टी की ताना साही को खत्म करने के लिए महंगाई और बेरोजगारी को खत्म करने के लिए अपना जनादेश दे रही है। लेकिन जिस तरह से जनता के संदेश को जानते समझते हुए आखिरी समय में भी भारती जनता पार्टी ने देश की केंदर की सरकार ने प्रधार मंत्री जी ने पूरे मीडिया चैनल्स को जिस तरह से मैनेज किया गया और फर्जी एकजिट पोल घोसित करके लोगों के साइक्लोजिकल माइंड पर जिस तरह से दबाव बनाने की कोशिस की गई मुझे लगता है कि ये जनादेश उसके भी खिलाप है। आम आदमी पार्टी ने सहद इस देश के अंदर जितनी पार्टी आएं सबसे विप्रीत परिस्थिती में हमने ये चुनाव लड़ा और हमें इस बात का भरोसा है जिस तरह से दिख रहा है कि पंजाब के अंदर से हमारे सांसरों की संख्या पढ़ने जा रहे हैं सदन के अ इंदर भी जिस तरह से भार्टी जनता पार्टी ने सोचा था कि अर्विंद के जिर्वारत को मनिश्य सोधिया को सतेन जैन को गिरफतार करने के बाद पार्टी खत्म हो जाएगी सभी लोग पूछते से चुनाओ कैसे लड़ोगे प्रचार कौन करेगा लेकिन उन विप्र के अंदर जो मार्जिन था भार्टी जनता पार्टी का काफी बड़े पैमाने पर कम होने जा रहा है मैं देश के लोगों से एक ही बात कहना चाता हूँ आपने भाजपा को हराया है लेकिन भाजपा का अभी ताना साही प्रभिर्ती मनोभिर्ती अभी खत्म नहीं हुई है इसलिए इस देश को बचाने के लिए संविधान को बचाने के लिए लोगतंत्र को बचाने के लिए हम सब को मिल करके इस लड़ाई को आगे लड़ना पड़ेगा मैं देश के उन तमाम पार्टी के लोगों से भी अपीर करना चाता हूँ जो इस देश के संविधान में इस प्रदेश के पास बहुमत नहीं है भाजपा के इतर जितनी पार्टियां है उन सब के पास बहुमत है आज देश के अंदर अगर NDA गठवंदन में देखें दो मुख्य पार्टियां है एक पार्टियां आंदर प्रदेश से टीडिपी चंद्रबाबू नाइडू 2019 में चंद्रबाबू नाइडू वो नेता हैं जिन्होंने मोदी जी के खिलाफ पूरे देश में घूम करके लोगों कोई परठा किया दूसरे NDA के अंदर नचीस कुमार जी हैं जिन्होंने इस बार भूम करके देश भर में नरेंदर मोदी जी के खिलाफ अवियान चलाया ये दोनों नेता हैं देश के लोग उनसे उमीद कर रहे हैं कि सही समय पर सही फैसला लेंगे और इस ताना साही को खत्म करने के लिए देश की जंता की जो आवाज है उसे सुनेंगे और देश में इस ताना साही को खत्म करके एक लोगतांत्रिक सरकार बनाएंगे लोगों क करेंगे यह देश जो उमीद कर रहा है पूरे देश की हमें उमीद है कि जल्दी उसकी आकांच्छा पूरी हो हमारे पार्टी के राज़्टी सच्छी उपंकर लुकता जी मैं समस्ता हूं आज पूरे देश की जनता इस देश की जनता ने जो इस चुनाओं में नतीजे दिये हैं वो इस देश पर है नहीं पूरे विश्व पर बहुर बड़ा असर करेंगी पूरा विश्व देख रहा था कि हिंदुस्तान में किस तरह से जनता समुधान को बदरने की जब कोशिश हो रही थी उसका किस तरह से जवाब देता है और मेरा विश्वाश है कि लोगतंत्र में आस्था भारत के लोगतंत्र में आस्था इन चुनाओं के बात बहुत बड़े हैं और जैसा भी मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जैसा भी गुपाज जी ने कहा कि देश की जनता अब सब ही पार्टियों से भाजबा किया रावाः जितनी भी पार्टियां हैं उन सब से ये उमीज करती हैं कि ने देश के उन गरीबों के हित्में जो सरकार की तरफ इस आशा से देखते हैं कि उन्हें रोजगार मिलेगा उन्हें जीने का सहारा मिलेगा उन सब के हित्में वो ऐसा मिरले लेंगे जो दूर तक देश को आगे लेकर चलेगा बहुत बात हैं